Welcome back to Vikram tutorial chemistry class twelve 2023 के एनुअल जो में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया उसका आंसर बताने वाले हैं। और ये हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक है तो एकदम आप लोग अच्छे से देखिए। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित संक्रमण तत्वों के आयनों में कौन अनुचुंबकीय है? तो आंसर हो जाएगा सी you two plus. देखिए ये सब एकदम अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि बार बार ये क्वेश्चन रिपीट भी करता है, जितना भी इसमें आया हुआ है इसमें फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन रिपीट भी करता है। चलिए आइए बढ़ते हैं दूसरा नंबर। निम्नलिखित में किसे मुद्रा धातु कहा जाता है? तो कॉपर ए जी ए यू को मुद्रा धातु कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। समन्वय यौगिकों के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहला महत्वपूर्ण सिद्धांत किसने दिया? तो वर्नर ने, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में कौन एक द्विक लवण का उदाहरण है? तो आंसर हो जाएगा potash alum, option number D. निम्नलिखित में कौन बाइडेंटेड लिगेंड है? तो ethylene diamine, option number B. P T C two H four C L three minus में पी टी का ऑक्सीकरण अवस्था कितना है, संख्या कितना है? Plus two, option number B. निम्नलिखित में कौन विनाइल को हैलाइड है? तो आंसर हो जाएगा B, C H three C B R double bond C H two. और अगर इस सब ये सारे का डिटेल आंसर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। मैं आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट अगर आएगा तो मैं निश्चित रूप से इसका डिटेल सॉल्यूशन लेके आऊँगा, जिसमें मैं तरीका बताऊंगा कि कैसे ये जानेंगे कि ये विनाइल हैलाइड है, ऑक्सीकरण अवस्था कैसे निकालेंगे, सारा चीज़ बताएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एंजाइम होते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर हो जाएगा सी, प्रोटीन। निम्नलिखित में कौन ईथर है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आर ओ आर। यहाँ पे टिक करना हम भूल गए थे, थोड़ा लग रहा है। बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन को गर्म करने से निम्नलिखित में कौन प्राप्त होता है? तो आंसर हो जाएगा आपका phenol, option number C. Question number ग्यारह, जब फॉर्मिक अम्ल को सांद्र एच टू एस ओ फोर के साथ गर्म किया जाता है तो निम्नलिखित में कौन प्राप्त होता है? तो आंसर हो जाएगा डी सी। बारह number C H three C H O S C double O H का यूपीएक नाम क्या है? तो बी नंबर हो जाएगा टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में कौन टॉलेन का विकर्मक है? तो आंसर हो जाएगा A A G N N H three का whole twice plus ion. Question number चौदह, निम्नलिखित में कौन कैनिजारो अभिक्रिया देता है? B number option H C H O. निम्नलिखित में कौन कार्बोहाइड्रेट प्रकृति में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो हो जाएगा सेलुलोज, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में कौन डाइसेकेराइड दूध में उपस्थित रहता है? तो lactose, option number B. Vitamin A का रासायनिक नाम निम्नलिखित में कौन है? Retinol, option number B. निम्नलिखित में कौन विटामिन जल में घुलनशील है? तो ऑप्शन नंबर सी, बी और सी। निम्नलिखित में किस में किससे इंसुलिन स्रावित होता है? अग्नाशय से, option number B. Vitamin E की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो जनन क्षमता की कमी हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी। प्राकृतिक रबड़ निम्नलिखित में किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का, option number C. C H three C C H three C H three B R का I U P S C नाम क्या है? तो two bromo two methyl propane. Alkyl halide का उपयोग निम्नलिखित में किसके निर्माण में किया होता है? तो आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, एल्केन, एल्किन, एल्कोहल तीनों बनाया जाता है इनमें सभी। निम्नलिखित में किस यौगिक का शून्य द्विध्रुव आघूर्ण है? तो आंसर हो जाएगा C C L four, option number C. Zinc और जल के साथ क्लोरोफॉर्म के अवकरण से प्राप्त होता है, तो आंसर हो जाएगा मीथेन, ऑप्शन नंबर डी।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में कौन आयोडोफॉर्म परीक्षण नहीं देगा? तो benzyl alcohol option number D. Butane two ol है एक, तो आंसर हो जाएगा बी सेकेंडरी अल्कोहल। निम्नलिखित में कौन जल में घुलनशील है? तो आंसर हो जाएगा A C H three O H. उनतीस नंबर क्वेश्चन, क्रिस्टलीय तंत्र की कुल संख्या कितना होती है? तो सात होता है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में कौन सा संयोजक ठोस है? तो हीरा और ग्रेफाइट होता, हीरा आपका ऑप्शन नंबर बी। किसी धातु की षटभुज सीमित पैकिंग संरचना में समन्वय संख्या होती है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बारह आंसर। निम्नलिखित में कौन आदर्श घोल नहीं है? तो आंसर हो जाएगा क्लोरोफॉर्म और acetone plus acetone option number C. निम्नलिखित में कौन अर्धपारगम झिल्ली से निकल पाते हैं? तो विलायक के अनुरूप ऑप्शन नंबर ए। यदि 18 ग्राम ग्लूकोज को 1000 ग्राम घोलक में घुलाया जाता है तो उस घोल को कहते हैं 0.1 मोलल। क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित में किसका क्वथनांक सबसे अधिक होगा? तो जल में एक percent N A C L option number C. निम्नलिखित में किसके ऑक्सीकरण से एसीटोन प्राप्त होता है? तो आंसर हो जाएगा C, C H three C H O S C H three. Secondary amine का क्रियाशील मूलक है N H, option number A. C H three C H, C H three N H two का आई यू पी ए सी नाम है propane two amine. Question number उनचालीस, प्राइमरी एमीन को अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से कराने पर निम्नलिखित में कौन बनता है? तो एक एल्केन, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में सबसे प्रबल क्षारीय कौन है? तो आंसर हो जाएगा B, C H three whole twice N H. Next question, question number forty one, निम्नलिखित में कौन हिंसबर्ग अभिकर्मक है? तो आंसर हो जाएगा सी, पी टोलुइन सल्फोना, सल्फोनाइल क्लोराइड। और याद रखिएगा आपका बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड भी होता है, लेकिन यहाँ पे सी दिया तो सी आंसर होगा। अभी फिलहाल अभी चेंज हो गया है थोड़ा सा। जब एसिटेमाइड की अभिक्रिया B R two by Q S से कराई जाती है तो निम्नलिखित में कौन बनता है? तो मिथाइल एमीन बनता है, option number B. N A C L के जलीय घोल के विद्युत अपघटन से कैथोड पर निम्नलिखित में कौन मुक्त करता है? तो हाइड्रोजन। निम्नलिखित में कौन विलयन में विद्युत का संचालन करते हैं? तो आंसर हो जाएगा ए, विद्युत अपघटय। ए, बी, सी और डी के धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव क्रमशः माइनस तीन पॉइंट जीरो पाँच volt, minus one point six six volt, minus zero point four four volt और प्लस जीरो पॉइंट एट वोल्ट है। इनमें से किस धातु की अपकरण क्षमता सबसे अधिक है? तो आंसर हो जाएगा ए, ए ही इसका आंसर हो जाएगा। किसी चालकत्व सेल का सेल स्थिरांक कितना होता है? तो होता है तो एल बाई ए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। रासायनिक अभिक्रिया two A plus two A equal plus B equal to C के दर को निम्नलिखित में से किसके द्वारा निरूपित किया जाता है? तो इसमें हो जाएगा सारा हो जाएगा minus one by two D concentration of A by D T minus D B B concentration B by D T plus आपका सी हो जाएगा plus D C concentration by D T. इनमें सभी आंसर हो जाएगा, इनमें सभी। एक रासायनिक अभिक्रिया के वेग को वेग समीकरण निम्नलिखित रूप में निरूपित किया जाता है। वेग बराबर K into concentration of A into concentration of B to the power two. यदि ए के सांद्रण का स्थिर रखकर बी का सांद्रण तिगुना कर दिया जाए तो वेग क्या हो जाता है? नौ गुना हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी। किसी रासायनिक अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निम्नलिखित में से किस निर्भर करता है? तो ताप पर, ऑप्शन नंबर ए। लोहे का मुख्य ऑक्साइड अयस्क है तो हो जाएगा हेमेटाइट, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में किसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू होता है? तो एफ टू या O F two, option number A याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में कौन रेडियो एक्टिव उत्कृष्ट गैस है? तो आंसर हो जाएगा डी रेडॉन आर एन। निम्नलिखित में किस उत्कृष्ट गैस द्वारा सबसे ज्यादा यौगिक बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा xenon, option number D X E हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन ध्रुवीय यौगिक है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा S O two. Question number पचपन, निम्नलिखित में कौन प्रथम संक्रमण श्रेणी का सदस्य है? तो निकेल हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। छप्पन number question, C U two plus का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा argon three D nine, option number C. निम्नलिखित में किसमें स्टर बंधन होता है? तो टेरिलीन, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में कौन ताप दृढ़ प्लास्टिक है? तो हो जाएगा बेकेलाइट, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में कौन पॉलीएमाइड है? तो हो जाएगा बी नायलॉन सिक्सटी सिक्स यानी सिक्स कॉमा सिक्स। निम्नलिखित में किसका उपयोग एंटा एसिड के रूप में होता है? तो आंसर हो जाएगा ए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। सेकेरिन है एक, तो हो जाएगा मीठा भी करता है जिसको हम लोग बोलते हैं आपका स्वीटनर्स जिसको बोलते हैं। निम्नलिखित में किसका उपयोग साबुन के रूप में होता है? तो आंसर हो जाएगा ए सी सत्रह H thirty five C double O N A. निम्नलिखित में कौन प्रतिऑक्सीकारक है? तो हो जाएगा लेसिथिन, सिट्रिक अम्ल, विटामिन, इनमें से सभी हो जाएगा, इनमें सभी आंसर हो जाएगा। प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायु क्या होता है? प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, ऑप्शन नंबर बी। हेबर की विधि से अमोनिया के निर्माण में कौन सा उत्प्रेरक का प्रयोग होता है? तो लोहे का महीन पाउडर, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में किस विधि के द्वारा कोलाइड विलयन का शोधन किया जाता है? तो अपोहन विधि द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। दो सौ अंठानवे केल्विन पर एक ग्राम चारकोल के द्वारा निम्नलिखित में किस गैस का सबसे अधिक आयतन अधिशोषित होगा? एन एच थ्री हो जाएगा, अमो-, अमोनिया जिसको बोलते हैं, डी ऑप्शन। पायरोलुसाइट निम्नलिखित में किसका अयस्क है? तो मैंगनीज का, ऑप्शन नंबर बी। धातु के ऑक्साइडों को कार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा धातु में अवकृत करने की क्रिया क्या कहलाती है? प्रगलन, ऑप्शन नंबर ए, या इसको प्रद्रावण भी बोलते हैं। निम्नलिखित में किस धातु के निष्कर्षण के लिए साइनाइड विधि का उपयोग किया जाता है? तो सिल्वर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए, सीखते रहिए, एक बार ठान ली कुछ करने का, नहीं रुक जाने का।